नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फॉर्ट सिविल सर्विसेस में एक फैसला आया है आज मतलब यह इंप्लिमेंट करने वाली है हमारी सरकार की पारलिया मेंट्री जो सिस्टेंडनी कमिटी है उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली है कि अगर जिसको गॉर्में सरी जो मिलिटरी प्रोविसर वाला है यह है और इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट कंट्री है जैसे की इसराइल है काफी सारे देशों में ऐसा होता है बहुत इच्छा फैसला है लेकिन मेरा मैं भी अनलाइज कर रहा था यह चीज कि अगर आप इसमें ध्यान से समझे यह बात कि अगर यह बोल दिया जाए कि आपको गौर्वर्मेंट जॉब चाहिए तो पताइए कौन नहीं इसके लिए रेडी होगा ठीक है जादा तर इंडिया में जितने भी लोग है करोड़ों लोग आ जाएंगे एक दम से अब दूसरी बात यह कि यह कह रहा है कि पास साल क सर्विस जो कमपल्सरी होगी तो वो पहली बात तो इतना जादा अनिंप्लॉयमेंट है तो लोग तो वैसे ही हो जाएंगे तो मतलब सरकार को उसके लिए भी तो करना पड़ेगा ना अगर यह वाली बात भी करनी है तो भी और दूसरा मुझे यह चीज़ एक समझने नहीं आती है कभी भी कि जो भी हमारे नेता लोग होते हैं जो हमारे एमपी लोग होते हैं जो हमारे एमले लोग होते हैं कभी उनके ओपर क्यों नहीं यह सब चीज़ होती हैं क्या वो देश के नागरिक नहीं होते हैं क्या वो देश की सेवा नहीं करते हैं क्या वो देश को नीचे हैं और वह आर्मी में रह सकते हैं उनको पाच प्रसाल के लिए बेजिए आप और या फिर जितने भी MPML वाले लोग हैं ये लोग जो हैं उनको भी बेजिए हैं इसमें मतलब सबका होना चाहिए ना पाटिसिपेट्सन ये देश की सुरक्षा करने का जो जिम्मा है वो सिर्फ नागरिकों नहीं थोड़े ना ले रखा है और ये जो MPML ये भी तो हमारे नागरिक है दूसरी बात है कि जो इंडियन आर्मी है कह रहे हैं कि जो हमारी आर्न पोर्सेजर वहाँ पे मैन पाउर काम है तो मैन पाउर तो को तो रिकूर्ट किया जा सकता है डारिक्ली उसके लिए ये कंपल सरी ट्रेनिंग पोईजन सिर्फ पास साल का क्या मतलब है मतलब आप पहले उनको ट्रेनिंग दोगे और इतना खर्चा करोगे और फिर उपास साल में वापस आ जाएंगे तो ये वाला जो कॉंसेट है इसमें बहुत जादर डिस्प्यूट हो सकते हैं मतलब आप इसमें आपके वाद और विवाद में प्रोज और कॉंस में बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं यह एक याद करके रखेगा थोड़ा से तयार करके रखेगा यह डिफेंस ऑप्शनल में भी आ सकता है यूपीश सी के में इसमें काफी अच्छा यह टॉपिक है और इसमें आप अपने अपने पॉइंट बताईए कि क्यों कंपल सरी जो आपकी मिलिटरी है क्यों होनी प्रीचर देखेगा तो हो सुचेगा कि यार यह वह ऐसी चीछ सोच रहा है यह और हमेशा यह समझा जाता है माना जाता है कि जो हम इस्टूडेंट लोग हैं वह अपनी हाद में रहके आंसर लिखें बहुत ही बैलेंस डांसर लिखें और उसमें वह बैलेंस पता नहीं कैस पर लागो होना चाहिए और दूसरी बात गवर्मेंट को यह सही बात अनलाइस करना चाहिए कि क्या सही बात यह कर पाएंगे यह आइडिया फीसिबल भी है बाकी सब तो छोटी-छोटी कंट्रीज है वहाँ पे तो पॉपुलेशन ही नहीं है इसलिए वो लोग लगाते है हमारे हाँ तो पॉपुलेशन की कमी नहीं 130 करोर लोग है आप एक नौकली निकाल दो कम से 50 जर लोग आ जाएंगे तो पहली बात तो यह कि अगर इस में से भी चुनेंगे तो अब यह बात कैसी बोल रहा है कि सरकारी नौकली चाहिए तो चाहिए तो सबको लेकिन आप कैस कंदिए दो मी पमे में एलुड़ को इस दो से जोफ़ैंगे घून एंपारा इस कृत क्र वोटतार दे बैसमें यह डुने।